Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं मध्य प्रदेश सेट 2023 के पेपर वन के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है types of sampling. So previous lecture में हमने देखा था कि सैम्पलिंग क्या होती है एंड रिसर्च में इसका क्या इंपॉर्टेंस होता है। एग्जाम में Types of Sampling से ज़रूर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। सो आप सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा, क्योंकि यहाँ पर स्मार्ट एंड शॉर्ट ट्रिक्स के साथ मैं आपको बताऊंगी कि डिफरेंट टाइप्स को आप कैसे इजीली याद रख सकते हो।
तो पेपर 1 preparation के लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है, जिसमें कि 100% सिलेक्शन की मैं आपको गारंटी देती हूँ। इसमें आपको फुल सिलेबस वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, जिसमें कि स्मार्ट एंड शॉर्ट ट्रिक्स की मदद से आपके सारे कॉन्सेप्ट्स हम क्लियर करेंगे। Full syllabus notes, full syllabus mock test, जिसमें से कि एज इट इज क्वेश्चंस हर बार एग्जाम में आते हैं। All previous year questions with solution and 2000 plus MCQ question bank हम आपको देते हैं, जिसमें कि हर एक क्वेश्चन के आंसर के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी मिलती है। एंड इसमें से एज इट इज बहुत बार क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, जिससे कि स्टूडेंट्स का बहुत इजीली एग्जाम qualify हो जाता है। एंड इस कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए किसी भी एक नंबर पर व्हाट्सएप की मदद से आप लोग इजीली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। जनरली इसकी फी है थ्री थाउजेंड रुपीज, लेकिन स्टूडेंट्स आज मैं आपको देती हूँ बहुत ही अच्छा डिस्काउंट, यानी कि इस कंप्लीट कोर्स के लिए आपको सिर्फ टू थाउजेंड रुपीज पे करने होंगे, जिसको कि लगातार एक साल तक आप यूज कर सकते हो। तो आज ही इस कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करके आप अपना ड्रीम पूरा कर सकते हो। पेपर 1 कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप Global Online App को भी डाउनलोड कर सकते हो, जो कि बिल्कुल फ्री ऐप है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऐप डाउनलोड करने के बाद स्टोर सेक्शन पे जाकर के सर्च बार में आपको लिखना है मध्य प्रदेश सेट एग्जाम 2023। Then आपके सामने इसका ओवरव्यू आ जाएगा, जो कि ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। Then आपको जाना है इसके कंटेंट सेक्शन पर। यहाँ पर आप देख सकते हो full syllabus mock test, 2000 plus MCQ PDF and आपको यूनिट वाइज सेपरेट फोल्डर्स मिल जाएंगे, जिसमें कि एग्जाम ओरिएंटेड वे में यहाँ पे video lectures and notes available है। यहाँ पे अगर किसी भी यूनिट पे अगर आप डायरेक्टली क्लिक करते हो तो आपको theory lectures, MCQ lectures, full syllabus notes and test series मिलती है, जो कि डेफिनेटली आपके फर्स्ट अटेम्प्ट में भी इस एग्जाम में अच्छा score करने में आपको मदद करेगा।
सो, इसके प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि सैम्पलिंग क्या होती है। सो, अगर आप लोगों ने वो लेक्चर अभी तक नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी एंड मैं यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा इंट्रोडक्शन रिवाइज कराती हूँ। तो सैम्पल कलेक्ट करने का मतलब होता है टोटल पॉपुलेशन में से कुछ लोगों को सेलेक्ट करना, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए आप लोग रिसर्च करते हो, ठीक है, आप लोगों की पीएचडी में एडमिशन हो जाएगी एंड आप लोगों को रिसर्च करनी होगी। तो रिसर्च प्रोसेस में क्या होता है, आप लोगों को लोगों से इंटरव्यूज भी लेने हो सकते हैं, सर्वेज भी करने पड़ सकते हैं किसी चीज़ की इंक्वायरी करने के लिए, ठीक है। सो इस चीज़ को बोला जाता है सैम्पल। यानी कि अगर आप लोगों ने सर्वे करना है किसी यूनिवर्सिटी में जा करके एंड उस यूनिवर्सिटी में दस हज़ार स्टूडेंट्स हैं, तो दस हज़ार में से आप लोग सिर्फ हंड्रेड स्टूडेंट्स को किस बेसिस पे सेलेक्ट करोगे, क्यों सेलेक्ट करोगे, that is called sampling.
तो कुछ ना कुछ रीज़न होगा कि आप लोगों ने दस हज़ार में से सौ लोगों को सेलेक्ट किया। वो सिलेक्शन का क्राइटेरिया रैंडम भी हो सकता है कि आप लोगों ने किसी को भी रैंडमली उठा लिया एंड उनसे क्वेश्चन पूछना शुरू कर दिया। या फिर अगर मान लीजिए कि आप आ, किसी कॉमर्स बैकग्राउंड से हो एंड आप लोग कॉमर्स की रिसर्च कर रहे हो तो आप लोग ये हंड्रेड स्टूडेंट्स वो भी सेलेक्ट कर सकते हो जो कि कॉमर्स बैकग्राउंड से हो, ठीक है। सो इस तरह से डिफरेंट तरीकों से हम लोग टोटल पॉपुलेशन में से सैम्पल्स को कलेक्ट कर सकते हैं सो that हमारे रिसर्च के लिए हम लोगों को वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन एंड लोगों का फीडबैक मिल सके। सो, हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में बात की थी कि बेसिकली हमारे पास सैम्पलिंग दो टाइप की होती है, प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग, ठीक है, एंड दूसरी होती है नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग, ठीक है। सो प्रोबेबिलिटी का मतलब आप लोगों को पता होगा कि इसमें कुछ रूल्स होते हैं, ठीक है, यानी कि सब लोगों को बराबर का मौका दिया जाता है कि उनका सिलेक्शन हो, that is called probability, ठीक है। आप लोगों ने बचपन में पढ़ा होगा कि जैसे हमारे पास यहाँ पे फाइव बॉल बॉल्स हैं तो पांच बॉल्स में से मैं कौन सी बॉल को सेलेक्ट करूंगी इसका जो है मेरे मूड पे डिपेंड करता है। लेकिन हम ये बोल सकते हैं कि सभी पांच की पांच बॉल्स की पूरे पूरे चांसेस हैं कि उनका सिलेक्शन हो जाए। ये होता है प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग, ठीक है। सो प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग को फर्दर फोर सेक्शंस में डिवाइड किया जाता है, that is simple random sampling, stratified sampling, systematic sampling and cluster sampling, ठीक है। सो यहाँ पे आप लोग डायग्राम देख सकते हो एंड बेसिक इंट्रोडक्शन है। अब इस चीज़ को हम लोग पहले डिटेल में देखते हैं। एंड यहाँ पे नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग के भी फोर टाइप्स होते हैं, convenience, voluntary response sample, purposive sample and snowball sample. तो एक क्वेश्चन तो एक क्वेश्चन तो स्टूडेंट्स यहाँ से आप लोग याद रख लीजिए कि एग्जाम में पूछा जा सकता है कि प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग के कौन कौन से टाइप्स होते हैं। ऑप्शंस दिए होंगे, आपको इन नाम को याद रखना है एंड then वहाँ पे डायरेक्टली सेलेक्ट करना है, ठीक है। एंड मैं आप लोगों को बता दूं कि इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो कुछ भी पढ़ाने वाली हूं उन सभी के बेसिस पे एंड में दो एमसीक्यूज मैंने आप लोगों को एक्सरसाइज के लिए दिया हुआ है, जिसके आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके बताओगे। सो, अगर आप लोग इस वीडियो को अच्छे से समझते हो तो वो क्वेश्चन आप लोगों के लिए बहुत ईजी हो जाएंगे एंड एक पता भी चल जाएगा आप लोगों को कि एग्जाम में किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सिंपल रैंडम सैम्पलिंग की अगर हम लोग बात करें तो it is a type of probability sampling in which the researcher randomly selects a subset of participants from a population, ठीक है। सिंपल रैंडम बोल सकते हैं या फिर इसको हम लोग रैंडम सैम्पलिंग भी बोल सकते हैं, ठीक है। रैंडम सैम्पलिंग का मतलब यही है कि इधर अगर 20 लोग हैं तो 20 में से हमें अगर सिर्फ 5 लोगों को सेलेक्ट करना है तो हम लोग रैंडमली सेलेक्ट करेंगे। हम कोई क्राइटेरिया नहीं रखेंगे कि किसी पर्सन की क्वालिफिकेशन के बेसिस पे हम उसको सेलेक्ट करेंगे या किसी पर्सन की हाइट के बेसिस पे, उसके टैलेंट के बेसिस पे सेलेक्ट करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। हम रैंडमली पर्सन को सेलेक्ट करेंगे, that is called random sampling, ठीक है। सो इस चीज़ का यूज़ कहाँ पे होता है, that is very important. So अब अगर आप लोग रिसर्च कर रहे हो, मान लीजिए आप लोग सोशल वर्क पे रिसर्च कर रहे हो, ठीक है। सो आप क्या करोगे, आप लोग सौ लोग आपके सामने हैं, सौ में से आप लोग किसी भी दस लोगों को रैंडमली यहाँ पे सिलेक्ट करोगे, क्योंकि आपको सिर्फ जानना है कि लोग सोशल वर्क, सोसाइटी और इन सब चीज़ों के बारे में क्या जानते हैं एंड उनके क्या व्यूज़ हैं, जो भी सोशल वर्क करते हैं उनके बारे में उनके क्या व्यूज़ हैं। इस तरह की अगर कोई रिसर्च आप कर रहे हो तो रैंडमली सेलेक्ट करोगे, आते जाते किसी से भी आप लोग पूछ सकते हो क्वेश्चन, ठीक है, that is called random sampling. So each member of the population has an equal chance of being selected. तो हर एक पर्सन के इक्वल चांस होता है। अगर तो हम लोग कोई क्राइटेरिया सेट करते हैं, ठीक है, कि पर्सन की क्वालिफिकेशन जो है वो मास्टर डिग्री होनी चाहिए, तो ये रैंडम सैम्पलिंग नहीं होगी। तो इसमें आधे लोग तो तभी रिजेक्ट हो जाएंगे जिनकी मास्टर डिग्री नहीं होगी, ठीक है। So a simple random sample is meant to be unbiased representation of the group, यानी कि इसमें किसी भी पर्सन के साथ भेदभाव नहीं किया जाता कि उनकी डिग्री, उनकी हाइट, उनके टैलेंट के बेसिस पे उनको सेलेक्ट और रिजेक्ट नहीं किया जाता। ये एक अनबायस्ड जो है सिलेक्शन का प्रोसेस होता है, ठीक है। सो I hope इस रियल लाइफ एग्जाम्पल के साथ आप लोगों को सिंपल रैंडम सिलेक्शन समझ आ गया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग की। तो स्ट्रेटिफाइड, स्ट्रेटा होता है एक टर्म, ठीक है, यहाँ पे हमने लिखा है स्ट्रेटा, ठीक है, इस, इसका मतलब होता है स्मॉलर ग्रुप्स। सो ये क्या होता है, it is a method of sampling that involves dividing a population into smaller groups, and ये जो छोटे छोटे ग्रुप्स होते हैं इनको हम लोग स्ट्राटा बोलते हैं। अब जैसे इसका एक एग्जाम्पल बताती हूँ। अगेन हमारे पास सौ लोग हैं, तो हम कोई रिसर्च कर रहे हैं, हम किस बेसिस पे ग्रुप्स को डिवाइड करेंगे, ठीक है, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स, कुछ एट्रीब्यूट्स के बेसिस पे हम लोगों को डिवाइड करेंगे, ठीक है। अब जैसे हम बोलेंगे कि कौन कौन स्टूडेंट है जिसके पास मास्टर डिग्री है वो इस ग्रुप में आ जाएंगे, ठीक है, जिनके जो सिर्फ ग्रेजुएटेड हैं वो दूसरे ग्रुप में आ जाएंगे, ठीक है, जो भी पीएचडी कर रहे हैं या करने वाले हैं, सॉरी जो कर रहे हैं या कर चुके हैं वो तीसरे ग्रुप में आ जाएंगे, जो सिर्फ प्लस टू पास हैं वो इस ग्रुप में आ जाएंगे, ठीक है। सो इस बेसिस पे हम जो है डिवाइड कर देते हैं लोगों को किसी उनकी कैरेक्टरिस्टिक, किसी एट्रीब्यूट, किसी प्रॉपर्टी के बेसिस पे, एंड इस चीज़ को स्ट्राटा बोला जाता है, ठीक है। एंड जो पूरी प्रोसेस होती है पॉपुलेशन को क्लासीफाई करने की, that is called stratification. So exam में स्टूडेंट्स आप लोगों से इसी तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि मान लीजिए ऐसा रियल लाइफ एग्जाम्पल आप लोगों को दिया जाएगा कि आप लोग एक यूनिवर्सिटी में गए हो एंड यूनिवर्सिटी में हज़ार स्टूडेंट, दस हज़ार स्टूडेंट्स हैं। सो उन दस हज़ार स्टूडेंट्स को आपने उनकी क्वालिफिकेशन के बेसिस पे जो है चेक किया, उन उनका सैम्पलिंग उनकी क्वालिफिकेशन के बेसिस पे किया, या फिर ये बोल सकते हैं कि उनके टैलेंट के बेसिस पे आपने उनको डिवाइड किया, ठीक है, that is, तो वहाँ पे पूछा जाएगा कि ये किस तरह की सैम्पलिंग होती है, तो ये होती है स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग।
सो आई होप ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को क्लियर है। आप लोग साथ साथ में इन चीज़ों को नोट भी कर लीजिए। एंड अगर आप लोग हमारे पेड यूज़र्स हो तब आप लोगों को टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे कंप्लीट नोट्स में ये सब चीज़ें एज इट इज़ हम आपको प्रोवाइड कराते हैं पीडीएफ फॉर्मेट में, ठीक है। नेक्स्ट आता है सिस्टमैटिक सैम्पलिंग। तो सिस्टमैटिक का मतलब होता है एक पूरे प्रोसेस को हम फॉलो करते हैं, एक पूरे सिस्टम को, एक स्ट्रक्चर को हम फॉलो करते हैं। So in this type of probability sampling in which the sample members from a larger population are selected according to a uh, random starting point but with a fixed periodic interval. ठीक है, यानी कि सिलेक्शन जो होता है लोगों का वो रेंडमली होता है, लेकिन उसके बाद क्या करते हैं हम लोग, उसके बाद फिक्स्ड या फिर पीरियोडिक इंटरवल को एक फॉलो करते हैं, ठीक है। So this interval called as sampling interval and it is calculated by dividing the population size by the desired sample size. तो यहाँ पे हम लोग डिजायर्ड सैंपल साइज के बेसिस पे, तो सिस्टमैटिक में हमेशा हम लोग साइज पे फोकस करते हैं कि कितने कितने के ग्रुप हम बनाएंगे, कि एक ग्रुप में कितने लोग होने चाहिए, ठीक है। सो इसका एक एग्जाम्पल है, if a local NGO is seeking to form a systematic sample of 500 volunteers from a population of 5000, they can select every 10th person in the population to build a sample systematically. ठीक है, तो यहाँ पे बोला गया है कि 5000 लोगों का एक एनजीओ है, उसमें से 500 वॉलंटियर्स को सेलेक्ट करना है। तो अगर हम लोग सिस्टमैटिक सैम्पलिंग को यूज़ करते हैं तो क्या होगा, सिस्टमैटिक सैम्पलिंग में हम लोग एवरी टेंथ पर्सन को सेलेक्ट करेंगे। जैसे इस ग्रुप में बोला है, हमने सेकंड पर्सन को सेलेक्ट किया, फिर दो लोगों को छोड़ के तीसरे को सेलेक्ट किया, फिर दो को छोड़ के तीसरे को सेलेक्ट किया, दो को छोड़ के तीसरे को सेलेक्ट किया। तो एक प्रोसेस है ये, ठीक है। एक फिक्स्ड इंटरवल को हम लोग यहाँ पे फॉलो कर रहे हैं, एक सिस्टम को हम लोग फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह के एग्जाम्पल्स के साथ आप लोग बहुत इजीली चीज़ों को रिलेट कर सकते हो, ठीक है। वही चीज़ अगर हमें स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग में बोली होती, अगर यही एनजीओ वाला कॉन्सेप्ट हम लोगों को स्ट्रेटिफाइड में करना होता तो हम क्या बोल सकते थे कि ये 5000 लोगों को हम डिफरेंट ग्रुप्स में डिवाइड करेंगे। तो वो ग्रुप्स में ऐसे डिवाइड कर सकते थे या फिर उनके एरिया के अकॉर्डिंग उनको डिवाइड कर सकते थे, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ से जहाँ से भी लोग हैं उस बेसिस पे उनको डिवाइड कर सकते थे, ठीक है। या फिर उनका जो एनजीओ में काम करने का एक्सपीरियंस है उसके बेसिस पे हम उनको डिवाइड कर सकते थे मल्टीपल ग्रुप्स में। अगर इस तरह से एग्जाम्पल होता तो आंसर होना था स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग, ठीक है। तो दोनों में डिफरेंस भी आई होप यहाँ पे आप लोगों को क्लियर हो चुका है। सो, अब नेक्स्ट बात करते हैं क्लस्टर सैम्पलिंग की। So in cluster sampling researchers divide a population into smaller groups, जिसको कि क्लस्टर बोलते हैं। जैसे हमने स्ट्राटा की बात की थी, लेकिन इसमें डिफरेंस है थोड़ा सा, वो अभी मैं बताती हूँ। Then they randomly select among these clusters to form a sample. So clusters में क्या किया हमने, पूरी पॉपुलेशन को छोटे छोटे ग्रुप्स में, छोटे छोटे क्लस्टर्स में डिवाइड कर दिया।
अब डिवाइड करने के बाद स्ट्रेटिफाइड में क्या होता था, हम सभी को अपना अपना काम दे देते थे, यानी कि सभी सेलेक्टेड हैं। लेकिन क्लस्टर सैम्पलिंग में क्लस्टर में डिवाइड करने के बाद हमने इन क्लस्टर्स में से भी रैंडमली बच्चों को जो है, लोगों को जो है सेलेक्ट किया है एज अ सैंपल। ठीक है, स्ट्रेटिफाइड में होता था, एक बार अगर हमने डिवाइड कर दिया ग्रुप्स में, उसके बाद वो सभी रिस्पॉन्सिबल होते थे, यानी कि सभी का सिलेक्शन हो गया, बस हमने उनको डिवाइड करके काम डिवाइड कर दिया। क्लस्टर में हम पहले उनको ग्रुप्स में डिवाइड करेंगे एंड फिर उन ग्रुप्स में से एक एक या दो दो पर्सन को सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि 100 लोगों में से हमने डिवाइड कर दिया, जो कि ग्रेड ए वाले स्टूडेंट्स हैं, grade B students, grade C and grade D, इनके स्कोर के अकॉर्डिंग हमने इनको डिवाइड कर दिया। उसके बाद भी हम देखेंगे कि ग्रेड ए में हम किसको सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, सो डिफरेंस आई होप यहाँ पे आप लोगों को क्लियर है। So cluster sampling is a method of probability sampling that is often used to study large population, particularly those that are widely geographical, uh, geographically dispersed. ठीक है, सो बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है अगर हमारे पास, एग्जाम में ये क्वेश्चन भी एक बार पूछा गया था कि अगर हमारे पास बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है, लाखों में लोग हैं हमारे पास एंड हमें सैम्पलिंग करनी है, तो हम लोग कौन सी टेक्निक यूज़ करेंगे? तो आपका आंसर होना चाहिए क्लस्टर सैम्पलिंग यूज़ करेंगे। ठीक है, so cluster sampling is best use to study large spread out populations where aiming to interview each subject would be costly, time consuming and perhaps impossible. So ऐसी जगह पे हम लोग क्लस्टर सैम्पलिंग को यूज़ करते हैं जहाँ पे एक एक पर्सन के पास जाके हम इंटरव्यू नहीं ले सकते। ठीक है, एक एक पर्सन, क्योंकि ये कॉस्टली भी हो जाएगा, इसमें टाइम भी लगेगा एंड ये जो है इम्पॉसिबल ही है चीज़। ठीक है, जैसे कि हम बोल सकते हैं कि टोटल अगर एक यूनिवर्सिटी में वन थाउजेंड स्टूडेंट्स हैं तो हमने उनको डिवाइड कर दिया साइंस, जैसे medical, non medical, commerce and arts. ठीक है, सो ये हमने डिवाइड कर दिया। उसके बाद हम मेडिकल से एक को सिलेक्ट करेंगे, नॉन मेडिकल से एक को सिलेक्ट करेंगे एंड उन्हीं से क्वेश्चंस पूछेंगे। तो इससे क्या होगा, हमारी रिसर्च भी हो जाएगी एंड डिफरेंट डिफरेंट फील्ड के जो स्टूडेंट्स हैं उनसे हमारा उनका जो है पॉइंट ऑफ व्यू भी हमें पता चल जाएगा। ठीक है, सो इसके एग्जाम्पल्स यहाँ पे दिए गए हैं, आप लोग इसको देख सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं कन्वीनियंस सैम्पलिंग की। सो कन्वीनियंस सैम्पलिंग को जो है हम कैटेगराइज करते हैं नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग के अंदर। ठीक है, सो यहाँ पे अगर छोटी छोटी सी डेफिनेशंस आपने देखनी है तो आप लोग देख सकते हो, सो दैट लास्ट मोमेंट पे आप लोगों को हेल्प हो जाएगी। ठीक है, सो कन्वीनियंस सैम्पलिंग की अगर बात करें, इसको हम लोग ग्रैब सैम्पलिंग, एक्सीडेंटल सैम्पलिंग या फिर अपॉर्चुनिटी सैम्पलिंग भी बोलते हैं। ये नॉन प्रोबेबिलिटी का ही एक टाइप है जिसमें कि it involves a sample being drawn from that part of the population that is close to hand.
ठीक है, इसका एग्जाम्पल है जैसे कि साइंस डेवलपमेंट, ठीक है, स्टूडेंट जो वॉलेंटरी पार्टिसिपेट करते हैं किसी किसी भी प्रोग्राम में, ठीक है, कन्वीनियंस सैम्पलिंग। इसकी एक एडवांटेज ये है कि ये चीप होता है, एफिशिएंट होता है and it is very simple to implement. So when used to generate a potential hypothesis or study objective, convenience sampling is very very useful. Next बात करते हैं वॉलेंटरी सैम्पलिंग की। सो आई होप वॉलेंटरी का मतलब आप लोगों को पता है। सो, जैसे कि कोई ग्रुप में से कोई खुद से अपनी इच्छा से काम करने आना चाहता है, that is called voluntary sampling, ठीक है। सो, इसमें क्या होता है, पूरे सैम्पल ग्रुप में से वॉलेंटरीली कोई भी पार्टिसिपेट करने के लिए आता है, ठीक है। Participants in voluntary response sample usually choose to respond to surveys because they have a strong opinion on the subject of the survey. तो पूरे ग्रुप में से कोई एक पर्सन को अगर हम सेलेक्ट करते हैं कि आप अपने पूरे ग्रुप को रिप्रेजेंट करोगे, तो वो पर्सन को क्यों हम सेलेक्ट करेंगे या फिर वो पर्सन वॉलेंटरी क्यों आगे आएगा? अगर उसको कॉन्फिडेंस होगा कि उसको पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में बिल्कुल पक्की, बिल्कुल सटीक नॉलेज है। अगर आप लोगों को थोड़ा भी उस टॉपिक के बारे में डाउट होगा तो आप लोग नहीं जाना चाहोगे किसी के सामने उस बात को लेकर के, है ना। तो वॉलेंटरी सैम्पलिंग यही होता है कि एक पर्सन खुद से आगे आएगा कि मेरे पूरे ग्रुप को मैं रिप्रेजेंट करना चाहता हूँ क्योंकि मेरे पास इस बात का स्ट्रॉन्ग जो है ओपिनियन है, right. So if the researcher appeals to people to voluntarily participate in a survey, the resulting sample is called voluntary response sample. And voluntary response sample जो होते हैं ये हमेशा बायस्ड होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है पर्पोजिव सैम्पलिंग। सो इसको हम बोल सकते हैं कि इसका कोई पर्पस होता है। इस तरह की वैसे तो सभी सैम्पलिंग का कोई ना कोई पर्पस होता है, लेकिन इससे हम इमीडिएट किसी को जज कर सकते हैं, किसी को सेलेक्ट कर सकते हैं, इसीलिए इसको judgmental, selective and subjective sampling भी बोला जाता है, ठीक है। In which researchers rely on their own judgment when choosing members of the population to participate in their survey, ठीक है। सो, जो रिसर्चर है, जो इंटरव्यू ले रहा है या फिर जो लोगों को सेलेक्ट कर रहा है सैम्पलिंग के लिए, वो अपनी जजमेंट को साथ लेकर चलते हैं, उसी बेसिस पे यहाँ पे सैम्पलिंग होती है। एंड इसका मेन ऑब्जेक्टिव है to produce a sample that can be logically assumed to be representative of the population. So last type आता है हमारे पास स्नोबॉल सैम्पलिंग। सो, इसको हम लोग बोलते हैं चेन रेफरल सैम्पलिंग, ठीक है। जितने भी इनके मेन नाम है वो तो आप लोगों को पता होने ही चाहिए। इसके अलावा दूसरे जो मैं आप लोगों को नाम बता रही हूँ, मोस्टली हर एक सैम्पलिंग का कोई और नाम भी है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसको चेन रेफरल सैम्पलिंग बोलते हैं। ये क्यों बोलते हैं, ये एग्जाम्पल के साथ हम देखेंगे। It is a recruitment technique in which research participants are asked to assist researchers in identifying other potential subjects, ठीक है।
सो, इसको हम लोग बोल सकते हैं कि here the researcher finds a handful of suitable primary data sources and uses them to discover similar variables for the study. Think of it as a referral technique uh, that thrives on the principle of like-minded attraction. ठीक है, सो आई होप इस स्टेटमेंट से आप लोगों को ये चीज़ बिल्कुल क्लियर है। सो, अब बात करते हैं कि स्नोबॉल सैम्पलिंग, ठीक है, इसके नाम से ही पता चल रहा है कि ये डिस्टिंक्ट फीचर जो है किसी किसी चीज़ के लेकर चलता है साथ में। ठीक है, सो, अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि स्नोबॉल सैम्पलिंग के हमारे पास तीन टाइप्स होते हैं, that is linear, exponential non discriminative and next है एक्सपोनेंशियल डिस्क्रिमिनेटिव स्नोबॉल सैम्पलिंग। तो लीनियर में अगर हम लोग बात करें, the researcher depends on a straight line referral sequence. ठीक है, इस तरह से ये स्ट्रेट लाइन रेफरल सीक्वेंस पे डिपेंडेंट होता है, that start with a single variable, यानी कि हम लोगों ने एक सिंगल वेरिएबल में रिसर्च करने से शुरू किया। ठीक है, इस वेरिएबल के थ्रू हमें दूसरा सैंपल मिला, इस वेरिएबल के थ्रू हमें तीसरा सैंपल मिला, एंड ये जितने भी सैंपल्स हैं ये सभी एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, right? So this variable provides information about one other potential research subject and it goes on until the desired sample population is achieved. So next आता है हमारे पास कि इसकी एडवांटेजेस क्या है। तो इसमें जो है हमें बहुत ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है एंड वेरिएबल्स को भी ज़्यादा स्टडी नहीं करना पड़ता है। नेक्स्ट आता है exponential non discriminative snowball sampling. So it runs on a geometric chain sampling sequence and here the information for a sample population uh, starts with finding one suitable participant. Now this participant, ठीक है, एक हमने डिवाइड कर दिया, एक हमने वेरिएबल यहाँ पे क्रिएट कर दिया। Now this participant goes ahead to refer multiple potential researchers. तो ये मल्टीपल पोटेंशियल रिसर्चर्स को जो है पार्टिसिपेट करने के लिए रेफर करता है। उसके बाद ये चेन जो है कंटिन्यू रहती है। अगर एक पर्सन भी दो लोगों को आगे रेफर करेगा तो इसी तरह से ये चेन बढ़ती जाएगी। That is called exponential non discriminative snowball sampling. Next बात करते हैं एक्सपोनेंशियल की। सो, इसमें क्या होता है, ये काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन नंबर टू की तरह होता है। However in this case the researcher screens potential variables before accepting them into a sample population. ठीक है, ये वाला प्रोसेस जो है डिस्क्रिमिनेटिव वाला, ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है एंड uh, इसकी एक एडवांटेज ये है कि रिसर्च में जो भी बेस्ट फिट वेरिएबल्स होते हैं ये हमेशा उसको अलाउ करता है सिलेक्शन के लिए। ठीक है, सो ये थे सैम्पलिंग के कुछ टाइप्स जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। सो, अब मैं बात करती हूँ जो आप लोगों के लिए एक्सरसाइज क्वेश्चन है जिसके आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये आप लोगों के लिए इवेल्युएशन टेस्ट है, मिनी इवेल्युएशन टेस्ट है, इससे आप लोगों को पता चल जाएगा कि आज की वीडियो में आपको क्या समझ आया।
सो, अगर हम लोग एक लकी ड्रॉ की बात करते हैं, ठीक है, लकी ड्रॉ आप लोगों को आई होप पता होगा, उसमें हम एक जो पर्ची सी होती है, एक टोकन जो होता है उसको निकालते हैं। तो इस तरह की सैम्पलिंग को क्या बोला जाएगा? इंडिपेंडेंट, स्ट्रक्चर, नॉन रैंडम या रैंडम। ठीक है, बहुत इजी क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन है from the list given below choose the non probability sampling procedure. तो यहाँ पे हमारे पास टोटल सिक्स सैम्पलिंग के टेक्निक्स दिए गए हैं, हमें बताना है कि नॉन प्रोबेबिलिटी के टाइप्स कौन कौन से हैं। तो इसी तरह के क्वेश्चन, ये वाला जो क्वेश्चन है ना, सेम प्रोबेबिलिटी में भी पूछा जा सकता है एग्जाम में, एंड इस तरह के क्वेश्चन ज़रूर आते हैं, फॉर श्योर क्वेश्चन होते हैं ये, ठीक है। सो आई होप ये कॉन्सेप्ट आज आप लोगों का बिल्कुल क्लियर हो चुका है, एंड फिर भी अगर आप लोगों का इसमें कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट करके हमें बता सकते हो, हमारी टीम डेफिनेटली आपकी हेल्प करेगी। So thank you so much for watching this video and I wish you all the very best.